तज्यायति परम जोती समं समस्ते रनन्त पर आये धर्पन तले इवे सकला प्रती फलती पदार्थ मालिका आयत्र परमागमस्यभीजं निषिध जात्यंद सिंदुर विदानं सकलने विलसितानां विरोध मत्नम नमाम्यने कांतं पुर्शार सिद्युपाय नामकी अग्रंथ है अम्रचंद्राचारिय के अनुपम रचना हमारे जीवन को मर्यादित पना देने के लिए यहां भोगो भोग परिमाण नामक शिक्षा व्रत की चर्चा चल रही है सुन्दर प्रक्रण है महत्वपूर्ण चर्चा है प्रत्यक जीव के जीवन में सैयम तो होना ही चाहिए जिसके जीवन में सैयम नहीं उसका जीवन बिना ब्रेक की गाड़ी के समान कहा गया है जिस तरह से जिस गाड़ी में सैयम नहीं होता ब्रेक नहीं होता उस गाड़ी का एक्सिजेंट दुरगटना होती ही होती है ठीक उसी प्रकार जिन व्यक्तियों के जीवन में सयम नहीं होता उन व्यक्तियों का जीवन निश्चित तोर पर बरबाद होता ही होता है खतम हो जाता है उनका जीवन जीवन में सयम होना चाहिए कितनी तरह से सयम लिया जा सकता है कितने प्रकार से जीवन को संयमित किया जा सकता है उसके थोड़े बहुत क्राइटेरिया यहां बतला रहे हैं मोटे मोटे तौर पर यदि हम यह कहें कि खान पीन में संयम हो और रहन सहन ओडने पहनने में संयम हो ये मोटे मोटे तौर पर दो भागों में बांट दिया जो खान पीन का सहियम है उसे भोग परिमान कहे करके पुकारा और जो मौज मस्ती के साधन सुविधाओं में कंट्रोल है उसे उपभोग में सहियम कहे करके पुकारा भोग और उपभोग दोनों ही प्रकार से जीवन में सायम होना चाहिए भोग संबन्दी सायम के संदर में चर्चा करते हुए यहां अनंत काईक जीवों की वीराधना से वचने की प्रेरिणा दी गई और यह कहा गया कि जिन वस्तूओं के सेवन करने से अनंत जीवों का घात होता हूँ जिनके सेवन करने से घात होता हूँ हिंसा होती हो उन सब का तुरंत ही त्याग कर देना चाहिए बहुत तरह की बातें इसके संदर्म में कही गई और इस बात का अंदाजा लगाने के लिए अनुमान लगाने के लिए इसके जो शास्त्रों में प्रमान दिये गए असंख्यात लोग प्रमान इसकंद है एक एक इसकंद में असंख्यात लोग प्रमान अंडर है एक एक अंडर में असंख्यात लोग प्रमान आवास है एक एक आवास में असंख्यात लोग प्रमान पुल्वी है एक एक पुल्वी म असंख्यात लोग प्रमाण देह हैं शरीर हैं असंख्यात लोग प्रमाण और एक एक शरीर में अननत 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 जीव हैं और उस सारी जीवराशी को cross कर उन सब में से कभी-कभी मैं ऐसा कहता हूँ selection selection देखो आप competition का जमाना है ना आज तो चारों तरफ competition नजर आता है जहां देखो वहाँ competition है competition है competition का जमाना है अरे सुनो थोड़ा बहुत competition जीत लिया हो कुछ लोगों में से कुछ का चुनाव होना हो सो में से एक का होना हो हजार में से एक का होना हो पांच हजार में से पांच का होना हो पांच लाख में से एक व्यक्ति को चुना जाना हो तो भी competition बहुत आसान है हमने जिस competition को जीता है वहां उस निगोद दशाई केंदरी परियाई में अनंता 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 जीव थे और उन अनंता अनंता जीवों में से एक को चांस मिलता है बाहर निकलने का तरस परियाई में आने का हम वहाँ से आगे बढ़ते बढ़ते मनुष्य परियाय तक पहुँच गए नर देह उतम देश पूरण आयुशुभ आजीविका दुरवासना की मंदता परिवार की अनुकूलता सत सज्यनों की संगती सत धर्म की आराधना है उत्तर उत्तर महाँ दुरलब आत्मा की साधना यह सारे लेवल हमने क्रॉस किये हैं बहुत सारे लेवल हैं दुरलब ता की चर्चाओं में पहली भी अने एक बार आप लोगों के बीच में यह सब चर्चाएं हम कर चुके हैं देखिए आज चर्चा को कुछ और बढ़ाते हैं हम संयम की तरफ मने कल संयम अंगीकार करने की बात बतलाते हुए 163 श्लोक में यह बात कही थी नवनीतम्च मक्खन का वित्याग कर दीजिए बूल्श लोक पढ़ लेते हैं फिर पीछे भावार्त से अपन बढ़ेंगे नवनीतम्च त्याज्यम योनिस्थानम प्रभूत जीवानाम यद्वापि पिंड शुद्धव विरुद्म भिधियते किंचेत मक्खन का वित्याग कर दो नवनीतम अंतरमूर्थ मर्यादा क्या कहिए अंतरमूर्थ क्या कहें यह तो कहे रहे हैं निकालते ही उसे आँच पे चड़ा लेना चाहिए ऐसा यहां निरदेश कर रहे हैं मक्खन 22 प्रकार के अबक्षियों के नाम कहें़े शास्त्रों में उन 22 अबक्षियों में एक अबक्षिय का नाम मक्खन भी आया है एक बार यहां प्रकरन पढ़ते हैं फिर 22 अबक्षियों की थोड़ी बहुत चर्चा कर लेंगे यदि आप लोग चाहेंगे तो भावार्थ देखिए सीधे भावार्थ पर आजाईए पेज नंबर 180 है आचार शास्त्रों में जो पदार्थ अभक्ष माने खाने योगे नहीं है आभक्ष, माने भक्षन करने योगे नहीं है, सेवन करने योगे नहीं है, उन्हें निशिद्ध बताते हैं, उन सब का त्याक करना चाहिए, परहेज जैसे कहते हैं परहेज, परहेज क्या होता है, परहेज माने होता है, सावधानी रखो, परहेज माने क्या होता है, नहीं भी प्रिमारी होती हैं तो उसका इलाज करने के लिए पहले परहेज बतलाता है यदि आप परहेज नहीं रखेंगे तो आप ये मान करके चलिए आप कितनी भी औशदी का सेवन करें कुछ इलाज होने वाला नहीं है तो यहां ये जो अभी चर्चा चल रही है ये चर्चा किसाब क्या बात कर रहे हो देखो यदि परेज नहीं होगा ना तो एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी किसाब हमारे समझ में नहीं आया आप कौन सी समस्या की बात कर रहे हो हम आपको यह बतलाना चारे हैं शास्त्रकार यह बतलाना चारे हैं आचारे देव यह ब धर्म मने निरोगी अवस्ता धर्म मने रोग मिट जाना रोग मिटने लगना उसका नाम है धर्म की शुरुवात और रोग पूरी तरह से मिट जाना इसका नाम है धर्म की पूर्णता तो यदि धर्म करना चाहते हैं हम मने निरोगी होना चाहते हैं मने जन्म जरा मरत्यू रोग विनाशनाए जन्म निर्व पामी थी स्वाहा ये जो भावना हम रोजाना भारे हैं जन्म जरा मरत्यू रोग विनाशनाए जन्म जरा मरण ये रोग हैं जनम मरन का रोग लगाएं बुड़ापे का रोग लगाएं दुख ही है हम चतुर गती में परिब्रमन करते हुए हैं हम बीमार हैं उस बीमारी का यदि सच में इलाज करना चाहते हैं तो धर्म प्रकट करना होगा तो बोले साथ ठीक है हम धर्म करेंगे तो बोले क्या करेंगे धर्म के लिए बोले स्वाध्याई करेंगे धर्म के लिए क्या करेंगे बोले पूजन भक्ति आराधना तत्व चिंतन वस्तु स्वरुप का विचार ये सब कुछ करेंगे पंडी जी हम खूब आराधना करेंगे हम फिरतो धरम प्रकट हो जाएगा ना फिर तो निरोगी अवस्ता प्रकट हो जाएगी ना अमारी लाइफ में फिर तो हम बीमार नहीं रहेंगे ना फिर तो हमारे दख्तक लीज़ धर ना बिल्कुल मिधायें। हम दावे के साथ कह सकते हैं कि सुनो प्रभू हम तो पिछले 20 साल से इन सब बातों का पालन कर रहे हैं ठीक क्यों नहीं हुए कहा है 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 जुआ ए सब पालन पहर करें खूंब करें सवाध्याय सब कुछ कर रहे हैं एमाला का जाब भी करें सौध्याय भी करें पठन पाफन भी करें पढ़ा ए moral कि सुनो तुमने यह सab करते हुए कुछ परहयेज बतला साहे थे वह किये कि नहीं और तो नहीं Co लेकिन आत्मा का चिंतन तो कूब करें आत्म-आत्मा के बारे में चंतन करें सुनो आत्म-चिंतन के साथ-साथ कुछ परहेज जरूरी Normal उनके बिना यह आत्मों चिंतन रूपी दवाई काम नहीं혁ा सारे रोगों की एक दवाएं सारी बीमारियों की एक दवाएं चिंतन चेतन राम सारी बीमारियों की एक दवाएं चिंतन चेतन राम लेकिन परहेज नहीं किया कभी तो फिर डॉक्टर को दोश दे रहे हो सहाब आपने बतला है सहाब हुआ ही नहीं सहाब हम ठीक ही नहीं तो ये परहेच की चर्चा चल रही है, इस पूरे प्रक्रण के माध्यम से, देखिए ज़रा क्या कह रहे हैं, सौगानी जी साब, अपन लोग तो सब इन चीजों का पालन करते हैं, लेकिन जितना पालन करते हैं, उसे और अधिक मर्यादित करने की भावना भाते रहें, और कर लो सीमित, और कर लो मर्यादित, और कर लो मर्यादित, अरे इतना समेट लो अपने आपको कि अपने में चले जाओ, बस, इतना समेटना है, इस लेवल तक समेटना है हमारे को, ये पूरी की पूरी प्रक्रिया, जो समेटने की प्रक्रिया चल रही है, जो दूर होने की प्रक्रिया चल रही है यह सब पर से हटकर और अपने में आने की प्रक्रिया चल रही है दूरी बना ली राग घट गया मोह घट गया आसकती घट गई पदार्थों के प्रती ज्योंज्यों आसकती घटती चले गई पर के साथ में आसकती घटी और निजिके नजदीक आ गया ऐसा हैं, अपने नजदीक आने के लिए परसे हटना पड़ेगा, और भगवान बनने का मार्ग, मोक्ष मार्ग, सुखी होने का मार्ग, अपने नजदीक आने का मार्ग हैं, बस, निजगर के नजदीक आओ, वही सुमत प्रगाई जी वैदाओ की पंक्तिया, दो घड़ी निजदीक में आओ, अपनी प्रभुता देख लो, बाहर ना भर्माओ, दो घड़ी के लिए, 48 मिनिट के लिए, सच में जो व्यक्ति इमानदारी से दो घड़ी के लिए, अपने स्वभाव के नजदीक आ जाते हैं, जिनागम ये कहता हैं, अंतर मूर्त में उन्हें केवल ग्यान की प्राप्ति हो जाती है, तो ये जितनी परहेज, किस किस से परहेज करा रहे हैं, सब से कराएंगे सारी दुनिया से, देह तक से परहेज की बात करेंगे, लेकिन अभी दूसरे देहधारियों को तुम उनके प्रति करुणा करो, डरो थोड़ा सा, और अपने में आने का प्रेत्न करो, देखिए, इस संदर्व में क्या किया, आचार शास्त्रों में अभक्ष का निशेत किया, उन सब का त्याक करना चाहिए, चमडे में रखा रस्त जीव उत्पन होते रहें, उसका नाम है चमडा, लेदर, लेदर की चीज, हर समय, ओ, भाजियां, पीछे अपने मांस त्याक की चर्चा की थी, उस समय हमने मांस की बातें कही थी, यहां ये चमडे से इस परशित वस्तू की बात कह रहे हैं, लेदर के बने हुए बेल चमडे की चीजें, औरे बेल्ट आपने बांध रखा है, समझे लो, आपको पता नहीं है, उस बंदे हुए बेल्ट में प्रती समय असंख्यात त्रस जीव दो इंद्री, तिंद्री जीव उत्पन हो रहें, प्रती समय उत्पन हो रहें, आंखों से दिखाई नहीं देंगे ऐसा श्लोक पड़ाजा पीछे है अपनने हमरक चंद्रा चारे देव का, जिसमें उन्होंने ये बात कही थी, ये मांस पड़ा हुआ हो, रखा हुआ हो, पक रहा हो, कच्चा हो, सूखा हो, किसी भी अवस्ता में हो, प्रती समय इसमें असंख्यात त्रस जीवों की उत्पत ही होती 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 रहती ही है, अब उस चमड़े की बेल्ट को आपने हाथ लगाया, और भोजन किया, और मांस बक्षण का पाप लगा रहा है, बोलो चमडे की जैकिट वगर है ये ऐसी चीजे पहनने लायक तो है नहीं पहनने की तो बात ही नहीं ऐसी चीजे टच करने लायक नहीं है ऐसी चीजे छूने लायक नहीं है आजकल तो लोग शमशान से आकर के भी नहीं आते हैं क्या जमाना आ गया है लेकिन मुर्दे को चूने के बाद तो नहाते है डेड बॉड़ी को चूने के बाद में तो नहाते है ये जो लेदर की बेल्ट है ना ये डेड बॉड़ी है ये किसी पशू की डेड बॉड़ी है किसी गाई की, किसी भैस की, किसी बेल की, किसी का चमडा है यह उसकी डेट बोड़ी है इसे टच करने के बाद में नहाएं नहीं अरे टच क्यों कियां आपने यह बतलाईए यह टच करने लाइक नहीं असंख्यात तरस जीव उसमें उत्पन होते हैं इसलिए उन से स्परशित घी, तेल, पानी, आदिव पदार्थों का सेवन करना नहीं चाहिए यह महावक्ष है आगे बढ़िए एक मुहूरत अर्थात 48 मिनिट से अधिक समय का रखा हुआ कच्चा दूद एक दिन उपरांत का दही, बजार का आटा कल सब चर्चा कर चुके हैं, थोड़ी बहुत चर्चा हैं अपने इनके बारे में अंजाना, फल, बेंगन, सड़ा हुआ, अनाज, बहु बीज वाली वस्तु नहीं खानी चाहिए जिन वस्तुओं के सेवन में यह सब दोश लग रहे हों, सड़ गया हों, बेंगन हों, अन्जान फल हो, बजार का हो यह सारी चीजें, मरियादा उपरांत के समय का आटा नहीं खाना चाहिए ऐसा आटा, जिस आटे में मरियादा क्रॉस हो गई हो कितनी मरियादा हैं आटे की, कल बतलाया था मैंने कुछ मरियादा की वस्तुओं के संदर्म में यहां मेरे सामने एक पेज रखा हुआ है उसमें कुछ वस्तुओं की 10-12 चीज़ों की मरियादा के संदर्म में कहा है यद्यपी इन सम्मर्यादाओं का द्रड़ता से पालन निरती चार पालन पंचम गुणस्थान के बिना नहीं होता पंचम गुणस्थान वर्ती व्यक्ती ही इनका द्रड़ता से पालन कर सकता है लेकिन पंचम गुनस्तान नहीं है हमारा तो फिर क्या करें पंडी जी ये बतलाईए फिर तो हम तो कुछ भी खा पी सकते हैं ना हमारा पंचम गुनस्तान तो है नहीं हमारा पांचवा गुनस्तान तो है नहीं, तो हम तो कुछ भी खाएं, कुछ भी पीएं, कुछ भी चलेगा हमारे साथ में तो, भाईया कौन सी गलत पहमी में जी रहे हो आप, पंचम गुनस्तान वरती निरती चार पालन करता है, निर्दोष रीती से पालन करता है, लेकिन प अरे इस ए प्रेक्टिस पंचे मुनस्तान वर्त्य होना है कि नहीं होना है। भूमी कह जब आएगी तब उसमें और परिपक्वत आएगी। बोलो छोटे-चोटे से बच्छों को दर्शन कराते हैं। चोड़े चोड़े से बच्चों को स्वाध्याय में लेकर के आते हैं, चोड़े चोड़े से बच्चों को लेकर के बैठते हैं, प्रहोचन सवाओं में लेकर के बैठते हैं, चोड़े चोड़े से बच्चों को चोड़ी चोड़ी चीज़ें याद कराते हैं, कि क्यों भाहिस हारी नहीं हूँ सामने से मेरे लिए पूछा कि पंडी जी आप प्रतिमाध अभी हम प्रतिमाध हारी नहीं है ठीक है न हम वरती नहीं है हम आविरती हैं बिना वरत वाले हैं लेकिन वरत की भावना तो भाते हैं जितना संभव हो सके उतना पालन करने के लिए तो प्रयास करत जितना संभव हो सके उतना कोशिश तो की जा सकती है जितना निर्दोष जीवन जी सके उतना जीने के लिए प्रेत्न शीलतों है स्वच्छंद वरत्ती तो नहीं है अनाचार तो नहीं है ठीक है ना जो भी जितना हो सके उतना पालन करने का प्रेत्न कीजिए देखिए यहां आटे की मरियादा के संदर में कही बात जो लिखी है वो तो अभी हमने पढ़ी दिया आटे की मरियादा तीन दिन पांच दिन और साथ दिन की होती है तीन दिन की मरियादा होती है बरसात के दिनों में पांच दिन की मर्यादा होती है गर्मी के दिनों में और साथ दिन की मर्यादा होती है सर्दी के दिनों में तीन दिन पांच दिन और साथ दिन यह आटे की मर्यादा यह था संबव ठीक है न? देखिए personal question पूछ लिया कोई बात नहीं पूछे तो पूछ ले में मुझे कोई फरक भी नहीं पढ़ता है जो जैसा है इस पश्टरिती से बात कहने की बात है लेकिन फिर भी किसी की personal life से कुछ फरक पढ़ने वाला नहीं होता है आप सम्यकद्रष्टी है या नहीं है ऐसा भी प्रश्ण पूछ लेते हैं आप सम्यकद्रष्टी हैं क्या आप कौन से गुणस्तान वाले हैं तो हम क्या बतलाएं हम तो आराधक हैं आप क्यों जानना चाहते हैं हमारे बारे में मेरी बात नहीं कर रहा हूं मैं लोग ऐसे प्रशन पूछते हैं विद्वानों से लोग सभाओं में ऐसे प्रशन पूछते हैं जगे जगे इस प्रकार की चर्चाइं करते हैं ठीक है न तो बिचारना भई अपने को अपनी भूमिका के बारे में सोचना है हमारे यहांशास्त्रों में तीन परकार के वेश पूज्य कहे है मोक्ष मारग परकाशक के प्रकरण में चली है चर्चा कॉडर मल जी ने कही है और कुद कुदा चेरे का हवाला देकर के बात कही है तो उसमें पता हैं क्या बात कही उसमें बात कि हमारे यहां यह जो पंडित है यह पूझे नहीं है यह कुर्टे पजामे वाला है यह पूझे नहीं है लेकिन कुर्टे पजामे वाला यदी पंचम गुनस्तान वरती है और ग्यारवी प्रतिमा धारी पूझे होता है कुल में का भी कोई आचरण नहीं होता सम्यक से अर्ग चडाने योग्य रंचमात्र भी नहीं है क्योंकि हमारे असयमी नावन्द है क्या असयमी जीव की वन्दना नहीं होती असयमी कभी पुज्य नहीं होता हाँ सम्मान नहीं हो सकते हैं रेस्पेक्ट कर सकते हैं हम से बड़े हैं हम से ग्यान में इश्रेष्ट हैं हमारे गुरु हैं हम इनका रेस्पेक्ट करते हैं यह सब बाते हो सकती है लेकिन कोई व्यक्ति उनको अर्ग चड़ाने लगें भाईया सुनो नहीं चलेगा किसाद चेड़ाला के अंदर दौलत राम जी ने लिखाएं पै सुरनाथ जजे हैं तो बहुमान के अर्थ में लिखाएं पूजन के अर्थ में नहीं है हमारे यहां या तो मुनिराज का द्रविलिंग पूजे है ठीक है द्रविलिंग पूजे है मुनिराज का या फिर चलो आ ये वेश पूजे हैं यदे निर्दोश दिखाई दे रहे हैं तो क्योंकि वंदन करना नमोस्तु कहना वंदामी कहना इच्छामी कहना ये चर्णानुयोग का विशय है मुने राजियों के लिए नमोस्तु शब्द का प्रियोग किया जाता है आरिकाओं के लिए वंधामी शब्द का प्रियोग किया जाता है एलक शुलक के लिए इच्छामी शब्द का प्रियोग किया जाता है पंचम उनस्तान वर्ती ग्यारी प्रतिमा जारी एलक शुलक हो उनको कहेंगे इच्छामी माता जी हो वंधामी मुनिराज हो नमोस्तु अब ये जो शब्दों का प्रियोग किया है हाद जोड करके ये क्या है भाई साव बुले ये चरणानु योग है क्या चरणानु योग है ये जो आचरण शास्त्र है न चरणानु योग का कथन है तो चरणानु योग की प्रवरक्ति है तो चरणानु योग तो आचरण देखता है तो आचरण क्या देखा आचरण देखा ते नगन दिगंबर दिखाई दे रहे हैं मूलगुणों का पालन कर रहे हैं निर्दोश रीती से इनका पालन दिखाई दे रहे हैं तो बिलकुल नम प्रकरण आएगा थोड़े समय बाद में सुभे बतला हुआ दोसो तिरासी नंबर पेज खोल करके देखिए द्रव्यलिंगी पूझे हैं उसी के आसपास का पहले प्रकरण है वो खोल करके देखिए वहां टोडरमल जी कहे रहे हैं समाव विष्टरण में मुनिराजियों की स संख्या कही हैं वहां सभी भावलिंगी नहीं थे उनमें द्रविलिंगी भी थे समय शरण में जो मुनिराज हैं जिनकी संख्या कही है वो सब कैसे हैं उनमें द्रविलिंगी भी हैं समय शरण के अंदर द्रविलिंगी मुनिराज विल्कुल द्रविलिंगी मुनिराज होग क्योंकि चरणानु योग का प्रसंग है लेकिन जिन का चरणानु योग से व्यावार और चरणानु योग बराबर नहीं है ग्यारवी प्रतिमा धरी श्रावक प्रतिमा ले रखी है ग्यारवी और आलू खाता हुआ पकड़ा जाए तो बोलो उसको कहेंगे के नहीं कहेंगे आम इच्छामी नहीं कहेंगे सीधी सी बात है आयोग्य हो गया नो उसने अपनी प्रतिमा के योग्य प्रतिमा धारीपन के योग्य आचरण नहीं किया तो आयोग्य गोशित हो गए सीधी सी बात है इसमें क्या है आरीकाओं का जो ल IAS व्यक्ति है वो IAS व्यक्ति यदि अपने IAS लेवल के योग आचरण ने करके ही नाचरण करे तो पद से उतार दिया जाता है सीधी सी बात है इसमें क्या है वो अपनी गरीमा को खो बैठता है ऐसा ही है यहाँ जिनागम में भी इसी प्रकार की बात है देखिए कितनी बाते किये रहे हैं बूरे की मर्यादा कितनी है गर्मियों में पंद्रे दिन की और सर्दियों में एक मेहने की मर्यादा है बूरे की दूद की मर्यादा कितनी है दो गड़ी की मर्यादा है 48 मिनिट की दूद की मर्यादा है चै गर्मियों का दिन हो चै सर्दियों का दिन हो उसके में उसमें जीवों की उत्पती हो ही जाती है अंतर मूर्थ बाद में आर्टालीस मिनिट बाद में सम्मूर्चन जीव उत्पन हो जाएंगे गाए के दूद में गाए जैसे बेंस के दूद में बेंस जैसे बेड़ के दूद में भेड़ जैसे अनिक प्रकारिया सेनी पंचें हो जाती है आठ पहर की और यदि स्वाद बिगड जावे तो ततकाल अवक्ष हो गया है क्या दूद का यदि स्वाद बिगड गया तो ततकाल अवक्ष हो गया दही यदि गरम दूद से जमाया गया है तो चोविज घंटे की दही की मर्यादा है ठीक है और अमित गतीश राव गंटे की मरियादा दही की कही गई है जिस समय उसमें जावन लगाया गया उस समय से शायद उसको 48 गंटे गिन लिए गए ऐसा भी हो सकता है लेकिन 24 गंटे ही अपने को मान करके चलना चाहिए चाच बिलोते समय चाच है ना चाच बिलोते समय यदि उसमें पानी डाल देवें तब तो चार पहर की मरियादा हो जाती है चार्च बनाते समय विलोते समय ही तब तो उसकी चार पहर माने बारे गंटे की मरियादा हो गई और बाद में डालें यदि पानी तो सिर्फ दो घड़ी की मरियादा है क्योंकि पानी की मरियादा दो घड़ी की है पानी की मरियादा दो घड़ी की है ना इसलिए वो दो गड़ी रह जाएगा आटारिस मिनिट की मर्यादा हो जाएगी उसकी गी, तेल और गुड़, अभी कोई सज्जन गुड़ के बारे में पूछ रहे थे गी की मर्यादा कब तक की है, तेल की मर्यादा कब तक की है, गुड़ की मर्यादा कब तक की है बोले जब तक इनका स्वाद ने भिगडे मेने दो मेने छे मेने साल वर तक भी तो इनकी मरियादा है मतलब ये काम में लिया जा सकता है आटे की बतलाई दिये पिसे हुए मसालों की मरियादा जो भी मसाले पिसे हुए हैं उनकी भी वही आटे जैसी ही मरियादा है तीन दिन पांच दिन और साथ दिन की मरियादा है नमक की मरियादा अंतर महुरत की है 48 मिनिट की है नमक की 48 मिनिट की मरियादा है और लेकिन नमक में यदि मसाला मिला दिया जाए नमक में किसी तरह का कोई मसाला दूसरा मिल गया है तो फिर उसकी मर्यादा 6 गंटे की हो गई है क्योंकि नमक को जल जल से बनता है ना नमक अब जल की मर्यादा 48 मिनिट की है और जल में यदि कोई दूसरी चीज मिला दी जाती है तो जल की मर्यादा 6 गंटे बढ़ जाती पानी चान करके रखा अभी पानी चानने की चर्चा करने वाले हैं यहां जो भावार्थ अपन पढ़ रहे हैं उसमें अभी पानी चान करके रखा 48 मिनिट की उसकी मरियादा है 48 मिनिट बाद में वो दुबारा चानने योग्यों हो गया मनि बिना चाना हो गया वो पानी 48 मिनिट के बाद अब कह रहे हैं कि यदि 48 मिनिट के पहले पहले उस से चाने हुए जल में लवंग डाली, सौंफ डाली जिससे उसका स्वाद बदल गया तो फिर 6 गंटे की मरियादा होई पानी की मरियादा 6 गंटे की तो नमक था, नमक की मरियादा दो गड़ी की है, 48 मिनिट की अब नमक की जो दो गड़ी की मरियादा है 48 मिनिट की, अब उसमें दूसरा मसाला मिला दिया तो वो जल की मर्यादा जैसे बढ़ जाती है उस तरह से इसकी मर्यादा भी बढ़ जाती है ठीक है न ये जो लिश्ट है इसकी फोटो मैं टेलीग्राम ग्रूप के उपर डाल दूँगा जो मेरे सामने यहां रखी हुई है देखिए खीचड़ी, कड़ी, रायता, सबजी इन पद्विक जल वाले प्दार्त, पानी वाले पदार्त थे रोटी, पुरी, हल्वा, भड़ा इन सब की मर्यादा बार गंते की है बारे गंते की मर्यादा חंए इनकी protection lacda लगे हुए है यदि कोई पकवान बने हुए हो जिन में मौन लगा हुआ है मौन लगा देते हैं न उनकी 24 घंटे की मर्यादा है और बिना पानी के पकवान हो ऐसे कोई पकवान बनाये जाए लड़ू-पेड़ा दी इस तरह के कोई जिसमें जल प्रयोग नहीं लिया गया हो तो ऐसे पकवानों की मर्यादा फिर तीन दिन वई बरसात के दिनों में पांच दिन गर्मी में और साथ दिन सरदी के समय में हो जाती है मीठा पदार्थ मिला दिया जाए मिला यदि दही है दही में मीठा मिला दिया तो दो गड़ी की मर्यादा हो गई उसकी बस 48 मिनिट की माने दही में यजी मीठा मिल गया है कोई चीज दही में मिल गयी है तो फिर 48 मिनिट की उसकी मरियादा हो जाती है और गورड यदी मिला दिया जाए दही चाच बगरे के samot में तो फिर तो वो सर्वता अबक्षे हो जाता है ये कुछ अभक्षे पदार्तों के संदर्म में मैंने आपको बतलाया है इनकी लिश्ट उसके उपर डाल देंगे लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ सच में मेरे कुछ आती उत्वाई शुरुता ऐसे हैं मेरे सामने जो मेरी बात को सुनते ही तत्काल त्याक करने की सोचते हैं बहिया ऐसा नहीं है निबती जान निभाई ये जानकारी रखें और जितना संबब हो उतना करें कहीं ऐसा नहीं हो जाएं इसके चक्कर में विवाद खड़े हो जाएं घर में शांती भी होनी चाहिए घर में जगड़े भी नहीं होने चाहिए इस बात का भी बराबर विचार विवेक हमारे उपियोग में होना चाहिए चलिए कहां तक आगए अपन मर्यादा के उपरांत का आटा नहीं खाना चाहिए आगे वाला पेरेग्राफ यहीं 180 नंबर पेच पर मरियादा उपरांत के समय का आटा नहीं खाना चाहिए अचार, मुरब्बा, गुनावान दई बड़ा क्या होता है दई बड़ा दाल के बनते हैं बड़े और दई के साथ में खाये जाते हैं हमारे अनिल जी जेन सावे रिटाइड IPS बोले मेरे से एक दिन शादी में मिल गए बोले संजीव जी जिस दिन आपने दई दल की चर्चा की थी और दई बड़े की बात कही थी उस दिन का दिन है आज तक कभी दई बड़े को खाया नहीं उस समय तो वे ड्यूटी पर रहते थे तब भी निभाते हैं सब लोग बहुत सारे ओफिसर हैं ओफिसर ग्रेट के लोग हैं जो सुन रहे हैं अभी वर्तमान में भी तो वो सब बिलकुल ये तो छोड़ देने योग गये हैं क्योंकि इसमें तरस जीव की उत्पती है नजर आईगी आप जिंद की भर आप द्रश्य जिंद की पर निकल नहीं सकता है आपके आँखों के सामने से ऐसे अद्रश्य हो जाएगा सची घटना में सुनाता हूँ नो पंडित केलाश्चन जी बनारस वालों की सुनिए आप लोगों ने इसलिए वापस नहीं छोड़ेंगे हम देखो क्या कहां दई बड़ा और अत्यंत तुच्चे फल इत्यादी जो भी वस्तुएं शास्तर में निशिद हैं उनका त्याग करना चाहिए अत्यंत तुच्चे फल होते हैं बहुत चोटे-चोटे से होते हैं जैसे समझे लोगो डांसरे पता नहीं पहले ऐसा सुनते थे कोई जानते हैं आप लोग क्या बारिक-बारिक होते हैं वो ये जाडी बेर बेर जो आते हैं न हैं रेड कलर के जाडियों पर जो बेर लगते हैं बोर कहते हैं बेर कहते हैं जो भी जाड़ी के बेर कटेली जाड़ीयों के अंदर लगते हैं बहुत चोटे-चोटे से रेड़ कदर के होते हैं अभक्ष है हो उन में लटे हो सकती है अंदर क्योंकि आप उसे तोड़ करके, शील करके खा नहीं सकते हैं, आप उसको इतना छोटा है हो, बोर, इसलिए लटे ही होती है बहुत बार, बहुत बार देखा है हमने, बच्छपन में जब से जब उसको त्याक किया था, उस समय हमने कई बार खोल करके देखा, और कई बार उसक तोड़ करके कैसे खाएंगे, उसके अंदर भी घुटली होती है, इतने से के अंदर ही, देखिए, अब नीचे पानी चानने के संदर में बात कर रहे हैं, उससे पहले, पांच-सात मिनिट के लिए, आप बाइस अबक्षियों की चर्चा सुन लीजिए, क्या, बाइस अबक ओला घोल बड़ा निशिभोजन, बहु बीजा बेंगन संधान, क्या कहां? ओला घोल बड़ा निशिभोजन, बहु बीजा बेंगन संधान, बड़ पीपल उमर कठूमर, पाकर फल या हो ये अजान, कंद मूल मिट्टी विश आमिश, मद्य माखन अरु मदिरा पान, फलति तुच्च तुशार चलित रस, जिनमत ये बाईस बखान, ये बाईस अभक्ष बखान, नहीं हो पाएगा इतना फाष्ट, कोई बात नहीं, तो आप उसको सुपीचे से सुन करके नोट कर लेना, चंद नोट कर लेना, चंद याद कर लेना, बाईस अभक्षियों के स राजा के राज में नहीं, माली के बाग में नहीं, खाओ तो स्वाद नहीं, फोडो तो गुटली नहीं, बताओ उसका नाम क्या है, ओला, आस्वान से गिरने वाले बरफ के आईस के पीस, छोटे छोटे से वे ओला है, राजा के राज में नहीं, माली के बाग में नहीं, ख भोल बड़ा, मनें ये दही बड़ा, ओला, भोल बड़ा, निशी भोजन, रातरी भोजन, बहु बीजा, बहु बीज जिसमें हो, जिसमें एक बीज के कवर में अनेक बीज हो, को बहु बीजा कहलाता है, मेरे ख्याल में ऐसा कोई तत्काल कोई ऐसी फलसमची नहीं आ रही है, बेंगन है बहुबीजा बेंगन, लेकिन बेंगन का नाम भी दे दिया आगी, बेंगन भी अवक्षे है, संधान बने होता है आचार, सब तरह के आचार जो महने, दुमेने, छे महने, पुराने जितने हैं, सब आचार अवक्षे हैं, ओला, घूल बडा, निशी भोजन मने, र के नाम आगे या हो ये अजान या अंजान फल जो भी अजान फल है जने आप जानते ही नहीं है जने आप पैचानते ही नहीं है उन फलों का क्या होगा अबक्षे हैं दूर से अबक्षे कर लो आप उनको नहीं नहीं सब्सक्राइब क्यों क्यों कि आज के समय में बहुत सारे नहीं नहीं फ्रूट्स आते हैं, नमालूं कहां कहां से, परदेशी आते हैं, कहां कहां से आते हैं, जनम से कभी देखें नहीं थे, समझी मन्नी में दिख जाता है, मिलने लग जाता है, पतानी जमीकंद है, पतानी बहु भी जाए, पतानी किस परकार का है, अजान है ना, नह क्या बता हूं हम तो उसे अवक्ष मान करके उसका त्याग किये बैठे हैं देखिए 20 साल से भी ज्यादा 25 साल कभी ध्यान नहीं है बच्पन में कभी खाया होगा तो क्या हो गया ओला गोलबड़ा निशी बोजन भवी जा बेंगन संदान बढ़ पीपल उमर कट उमर पाकर फ कर रहे हो आप किहां मिठी अभवक्ष है मिठी खाने योग्य नहीं हो सब गसा Ali Muslim यहर भी-भी-वक्ष ए और अरे जहर कॉन खाता होगा का जाता है कोई व्यक्ति माता इतना गरम हो गया अदाश्त नहीं हो रहीके किया करूंगा में जी कर के मर जञता हूं मैंतों आतमत्य जहर अबक्षे, जहर को अबक्षे कह करके आपको एक प्रकार से वर्दान दे रहे हैं, कौन सा अभयदान दे रहे हैं, निर्भय रहो, हात मत्या मत करो, जहर, मिट्टी, विश्च और आमिश्वने मांस, और मदीरा पान, शराब भी नहीं, फल अती तुच्च, अती तुच् बहुत ज़्यादा छोटे छोटे से फल हो, तुशार माने होता है बरफ, फल अती तुच्च, तुशार और चलित रस, जिन भी वस्तुओं का रस चलाए मान हो गया, वो आम हैं, और आम का रस बिगड़ गया, आम हैं, आम का स्वाद बिगड़ गया, आम तो खाने हो गया, अबक्षे नहीं है आम तो एपल है एपल का स्वाद बिगड़ गया केला है केले का स्वाद बिगड़ गया तो जिस वस्तु का स्वाद बिगड़ जावे वो चलित रस हो जाता है ठीक है ना फल अति तुच्च तुशार चलित रस जिसका रस चलाए मान हो गया है ऐसी करन श्राव का चारादी करन्तों में तो बहुत तरह की बातें कही गई है क्या यह फालसे फालसे भी उसी तरह की चीज है जैसे जाड़ी बेर होते हैं ना उसी तरह की होते हैं चोटे चोटे से फालसे क्या चोटे फल हैं वे अतितुच्चे हैं वे ठीक है न जितना संभव आप जो जिस आदेखो भाई आपने जितने मर्यादा ली हैं आपने जिस वस्तु के बारे में जो सोचा हैं उसका त्याग कर दिया अभी हमसे नहीं चूट पा रहा हैं तो हम यह नहीं चोड पा रहे हैं अरे मैं तो यह कहा रहा हूँ हरित काई के जितनी वस्तुएं हैं फल फूलादिक हैं जितने भी हरी सबजियां वगरे भी आखिर सदोश तो ही ना यदि सदोश नहीं होती तो आश्टमी चतुरदशी को इनका त्याग क्यों करते हैं क्योंकि विशेश रूप से जीव उसमें सबने निविज आता है यह लेकिन पानी नहींफता है। सबनी बीज आता है टॉर्टलर्स गाने का शने पानी ने पानी की नीं का मतलब यह चाड़ीख हो गया। मतलब हैं भाते हाँW चृटल रेश्टुरइंट और उक्षाम हो गया। चने पानी का मतलब है बजार की कचोरी आठ पकोड़ी कुछ नहीं खा सकते हो आप बोलो या या आप त्याक करते हो तो बहुत अच्छी बात है और क्या खाने यूग्य है सच में परिणामों को समाल करके करना मेरे कहने में आकर के मता जाना आप बिलकुल भी फिर कह रहा हू परिणामों को समालना परिणामों को समालना प्रतिग्या लेने के संदर में टोटरमल जी साब ने मोक्षमार के प्रकाशक 249 नमबर पेश पर लिखा है प्रतिग्या लेने के बाद परिणाम डे बाई डे उत्तर उत्तर चड़ते हुए होने चाहिए ऐसा नहीं हो कि प्रति बहुत अच्छा, बहुत अच्छा मैसूस कर रहा हूँ, इस चीज का त्याक करके मैं इससे नर्वरत हो गया हूँ, तो उसके त्याक करना सार्थ हके, इसलिए कीजे शक्ती प्रमान, पानी की बात देखिए, उस चने देखो, कैसे चानना पानी को, पानी चानने के बारे में बतला रहे हैं, 32 अंगुल लंबा, 24 अंगुल चोड़ा, मोटा, स्वच्छ वस्त्र लेकर, उसे दोहरा करके, पानी चानना चाहिए, कपड़े की लंबाई चोड़ाई बतला दिये, इसको मर्यादा लेकर करना चाहिए, हमारे ग्याता सिंगई हैं सिवनी में, हमारे जबलपूर में क्लास चल रही थी, बहुत सारे बच्चे क्लास के अंदर पढ़ रहे थे, सब जैन समाज के बच्चे थे सब तरफ के, उन्होंने पानी चानने की विधी समझाई, तो उन्होंने बच्चों के माता पिता ने घर घर में पानी चान करके प्रियोग में लेना अब शुरू कर दिया, एक बार विधी हमारे को पता होना चाहिए, क्या विधी है, जैनी ओंकी निशानी हुआ करती थी किसी जमाने में, यह जो है ना यह चन्णा, यह चन्णा ठगा रहता था, यह जैनी की निशानी हुआ करती थी, हाथ में बूटल और यह पानी का अपड़ा ऐसा हुना चाहिए जिसमें से रौष्णी आरपार नहीं थिंखे ऐसा जाड़ा कपड़ा नहीं कुछ भी लगा लिया आपने। गंदा शूला मैला कुचेला नहीं रुमाल आपका गंदा था उसी से पसीनह पहुंचे रहते और मिला पहूंछे रहो उसके अंदर एक संकल्प लिखा है बिना चना जल काम ने लेंगे बिना चना जल नहीं पीएंगे नहीं क्या बिना चना जल पीएंगे अरे पीने के लिए तो गौर्रमेंट कहती है चान करके पी ओ दुनिया कह रही है यह सारा जो प्यूरिफाइड वॉटर जो आ गए हैं यह सब क्या वही पीने योग्य है और वही काम करने के योग्य है काम में लेने के योग्य पर योग्य करना चाहिए उसी का उस च्छने हुए कच्छे पानी की मर्यादा 48 मिनिट की है लेकिन कच्छा पानी था च्छना हुआ था 48 मिनिट की मर्यादा थी च्छने हुए पानी में यह दी और स्वाद बदल जाए तो उस जल की मरियादा दो पहर अर्था 6 गंटे की हो जाती है वो पानी की 6 गंटे की मरियादा हो गई जिस पानी को इतना उबाला जाए कि उसमें उच्छाला आने लगे उबाला आने लगे पानी को इतना उसको गरम कर लिया उसे ओटाएं या उबा पानी की मरियादा 24 गंटे की है इसके पश्चात वहबी किसी काम में नहीं लेना 48 गंटे बाद 24 गंटे बाद वह पानी पिर किसी काम में नहीं लेना ऐसा कहते हैं खतम हो गया उसका काम इस प्रकार पानी को उप्योग में लेना चाहिए तथा पानी का गालन भी अब ये गालन बहुत जरूरी है आपने उसको चनना लगा दिया चनने जो जिस कपड़े से आपने पानी को चाना है अब उसकपड़े में जीव आ गए ना बहुत सारे एकंद्री जीव नहीं चनने है एकंद्री जीवों को नहीं चाना गया है ये तो पानी के आश्रे से रहने वाले बहुत सारे तरस जीवों को चाना गया है ये उसकपड़े में आ गए है अब वो कपड़े में आ गए तो मरेंगे वो जीव तो क्या करना कि जो च्छना हुआ पानी जिस बरतन में निकाला है उस च्छने हुए पानी से निचोड़ना नहीं उसको ऐसा सीधा पकड़ना उस कपड़े को और सीधा ऐसा पकड़कर के अपने हाथ से पकड़कर के ऐसा पकड़कर दूसरे चने हुए पानी का ऐसा जल डालना उसके उपर जिससे वो जो पानी है उस पानी से वे जीव चले जावे नितर जाएं कहां कि जिस जल से निकाला है उसे जिस जल में से चाना था उसी जल में जाना चाहिए आज कल तो नल का जमाना है तो नलों में तो हो नहीं सकता है तो खुए की मरियादा की बात है लेकिन तो भी जहां वेसिन हो जहां सिंक हो जहां पानी बे रहा हो ऐसी जगे पर उसकी बिलचानी कर देनी चाहिए वहने कपड़े को दो देना चाहिए और फिर उसके बाद में उसे बिना ऐसे पानी से ऐसे मसोचना नहीं उसको सीधा, उसको सीधा का सीधा उसे टांक दीजे, वो कपड़ा सुक जाएगा, देखिए क्या कह रहे हैं यहाँ, इस प्रकार पानी को उपयोग में लेना चाहिए, तदा पानी का गालन भी जिस कुए आदी से पानी लाया गया हो, उसी कुए आदी में डालना चाहिए, अ अपनी बोग बोग की सामगरी में दिवेक रख कर तियाग और ग्रहन करना चाहिए कही तो बहुत सारी हैं लेकिन मानना उतनी ही जिसमें परिणाम निर्मल रह सकें निभाने का प्रयत्म करना उतना ही जितना आप द्रड़ता से पालन कर सको जितना निभा सको आप परिणामों के सवाल करना भाईया हमारे पंडी जी साथ बार बार में कहते हैं फल तो परिणामों का लगता है ये जीव भाईये क्रिया पर तो द्रश्टी रखता है और परिणाम सुधरने बिगड़ने का विचार नहीं करता है बहुत विस्तार से कहां कहां धरम के नाम पर भ्रम हो जाता है पानी चान करके क्या पिलिया अपने आपको धर्मातमा समझने लग दे आलू प्याज जमीकंद का क्या त्याक कर दिया अपने आपको बहुत बड़े धर्मातमा समझने लग गए तुम्हें पता है मैंने इतने साल के अंदर रात को नहीं खाया तुम्हें पता है इतने सालों से मैंने बजार का नहीं खाया अपने ग्यायक स्वभाव का अवलम्मन लेवे जीवों के प्रती करोना पालन करते हुए सदाचार का भी पालन करें तो हम सब का जीवन उतकरष्ट तम बन पाएगा हम सब का जीवन उतकरष्ट रीती से बने और उत्तर उत्तर हम सभी अपने गुणस्तानों को चड़ते अल्पकाल में सिद्धाले में जाकर के विराजमान हो इसी मंगल भावना से बात को यहीं विराम देता हूँ निज निधी निज में बताई यह अनंत उपकार है उसके लिए जिनवाणी मा को वंदनाशत बार है वंदनाशत बार है